सुमवार को जिला अस्पताल सहत जनपत की 308 केंदरों पर कुल 29,153 लोगों को कोविट का वेक्सिनेशन किया गया जिसमें फर्स डोज लेने वालों में 18,270 और सेकेंड डोज लेने वालों में 10,923 लोग सामिल रहें इसके संबंद में स्यमो डॉक्टर अशितोस कुमार दूबे ने बताये कि लोग जादा से जादा कोविट चीका लगवाने से हम सुरक्षित रहेंगे तथा मास्क सेनेटाइजर का प्रियोग करें बिना और शक्ता के घरों से ना निकले और सोसल डेस्टेंसिंग का पालन करे ताकि अपने गोर्यकपूर जनपत को सुक्ष और सुन्दर रख सके इस संबंद में गोर्यकपूर ने उससे बात करते हुए स्यमो डॉक्टर अशितोस कुमार दूबे ने कहा ने कहुत है। अपकूर आँ चे यहाँ अब जबस विंकदी का रहते हैं। हमार ना उससे बहुत पड़ा का पॉस्टर आगे। अज अब्सक्ष जाए। आपैं हम्ही बगार की रोल्ड पटे जए। अँग कितना बहुत बात बच्छा इसमें? आज टोटल पांसो केंद्रों पर टीका करन किया जा रहा है आज 35-40,000 टीका करन लगाने का बेवस्था बनाए लिया है जंता से मैं अपील यही करना चाहूंगा कि ज्यादा से ज्यादा लोग टीका लगवाने से हम सुरक्षित रहेंगे अगर हम टीका लगवा लेंगे तो हम सभी लोग सुरक्षित रहेंगे